आज बात करेंगे, मुफ्ती काशमी जी हमारे साथ हैं। सर बहुत बहुत स्वागत है आपका। सर ये जो इस वक्त उत्तर प्रदेश में हो रहा है या कई राज्यों में हुआ है, चौदह राज्यों में हुआ है, कैसे देखते हैं जुम्मे के दिन ये पत्थरबाजी को?
नहीं देखिए, मैं जिस अंदाज से जो एजिटेशन हो रहा है, प्रोटेस्ट हो रहा है, वो बिल्कुल लोकतांत्रिक नहीं है। जिस अंदाज से जो वायलेंस हो रहा है वो वायलेंस को किसी तरह से भी जायज़ नहीं ठहराया जा सकता। मैं मैंने वो Nupur Sharma की वो बाइट देखी है जिसमें एक एक मुस्लिम तथाकथित विद्वान बना हुआ है, वो उकसा रहा है, वो उकसा रहा है और वो उकसा इस तरह से रहा है, वो ये कह रहा है कि वो उनके यानी शिवलिंग का कोई नाम आ रहा है। अरे भाई, एक दो हफ्ते तक तो खामोशी रही, दो हफ्ते के बाद आखिर एकदम से आपने जो है आपके एजिटेशनों ने जो एकदम से रफ्तार पकड़ी है, तो मैं मैं मुस्लिम समाज के इंटेलेक्चुअल बुद्धिजीवियों से कहना चाहता हूँ कि आखिर क्या इस्लाम ने हमें यही रास्ता सिखाया है? या हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, बल्कि उनका जो पूरी लाइफ है वो तो अफ़ो दरगुज़र से है, उन्होंने तो क्षमा किया है सबको। हम तो ये देख रहे हैं कि हमारी ये जमातें तो अल्लाह के पैगाम को भी को भी नज़रअंदाज कर रही हैं और रसूल के तरीके को भी नज़रअंदाज कर रही हैं। और अगर सरकार उसके ऊपर एक्शन लेती है तो सरकार को एक्शन लेना चाहिए, ताकि लॉ एंड ऑर्डर से कोई समझौता करना ही नहीं चाहिए। अगर आप लॉ एंड ऑर्डर से समझौता करेंगे तो फिर उसके बाद इससे बड़ा और कोई कांड होगा, फिर देश के अंदर सांप्रदायिक दंगे भी हो सकते हैं जो नहीं होने चाहिए। इस, इस सरकार की सबसे बड़ी खूबी यह है कि इस सरकार में दंगा मुक्त सरकार रही है। आप उसे कलंकित करने पर उतरे हुए हैं कि साहब फला जगह दंगा हो गया।
काट लेंगे, बलात्कार कर दो, एक करोड़ दूंगा, दो करोड़ दूंगा, गर्दन कलम कर दो।
ये ऐसे लोगों को की निशानदही करके सरकार को संविधान के मुताबिक उन्हें सजा देनी चाहिए, ताकि समाज के अंदर, देश के अंदर जो है वो भ्रम पैदा ना हो। ऐसे लोगों को सरकार की अब ये जिम्मेदारी है कि वो उन लोगों का पता लगाए जिन्होंने ऐसे नारे लगाए हैं, जो सर तन से जुदा के नारे लगा रहे हैं, या जो बलात्कार के नारे लगा रहे हैं, या जो, जो जबान काटने की बात कर रहे हैं। ये सारे का सारा असंवैधानिक ही नहीं है, ये अनइस्लामिक भी है। यानी खुद हुजूर अगर इस ज़माने में होते तो वो तो खुद ही नहीं दंडित करते। और ये हुजूर को यानी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गाली देने का या अपमान कराने का जरिया ही ये लोग हैं।